कॉमडी की किंग कपिल शर्मा की कॉमडी पर ब्रेक लगने वाला है ये हम आपको पहले ही बता चुके हैं जी हाँ कपिल का शो जल्द ही ओफेर होने जा रहा है अरे जिनाब खबर एक डम पक्की हो चुकी है शो के बाद होने से कपिल के फैंस काफ़ी निराश है लेकिन लगता है कपिल अपने फैंस को दुखी नहीं देख सकते तभी तो कपिल ने अपने शो के बंद होने पर फाइनली अपनी चुपी तोड़ी है कपिल ने एक इंटर्वियू में साफ कर दिया है कि बिगरती तबियत के कारण उन्होंने कुछ दिनों तक ब्रेक लेने का फैसा लिया है वो चैनल के अभारी है कि उन्होंने उनकी बात को समझा और प्यार से उनकी बात मान ली वो बहुत जल्द नई उर्जा के साथ वापस आएंगे वही कपिल ने बताया कि मैं अपनी सेहत को नजर अंदाज नहीं कर सकता मेरी फिल्म फिरंगी भी बहुत जल्द रिलीज होने वाली है मैं फिल्म के हेक्टिक शिड्डूल में काफी बिजी हूँ ये बात किसी से छिपी हुई नहीं है कि कपिल की तबियत काफी दिनों से खराब चल रही है जिसके चलते कपिल लगातार शूट कैंसल करते जा रहे थे शारुक से लेकर अर्जन और हाली में बाक्षाओं के लिए आए अजे भी बिना शूट किये वापस चले गए थे पहले तो कपिल सितारों को अपने सेट पर बुला लेते हैं और फिर खुद ही नहीं आ पाते भले ही फिलाल कपिल का शूब बंध हो रहा हो लेकिन हम उमीद करते हैं कि कपल फिर से नहीं जोश के साथ लोगों काम अनुरंजन करेंगे इनमेफ नीउस की रिपोर्ट